सर प्रणाम, मैं हूं डॉक्टर हिमांशु द्विवेदी और स्वागत है आपका हमारी खास पेशकश चर्चा में। चर्चा के तहत आज हम एक बार फिर उसी विषय पर बात कर रहे हैं जिस पर हमने कल भी बात की थी, क्योंकि विषय का समाधान नहीं निकला इसलिए बातचीत के लिए और कोई विषय को चयन करना उचित भी नहीं समझा गया। हमारा आज का विषय वापस महाराष्ट्र पर केंद्रित है। हमारा आज का विषय थोड़ा विस्तार लेते हुए हमारा आज का विषय कह रहा है छिनती सेना गिरती सरकार। संदर्भ यह है कि महाराष्ट्र के वर्तमान मुख्यमंत्री Uddhav Thackeray की कुर्सी पर तो कल से ही खतरा था, लेकिन जैसे जैसे घड़ी की सुइयां आगे बढ़ रही हैं अब वो खतरा केवल सरकार के संदर्भ में नहीं है, वह खतरा केवल मुख्यमंत्री पद के संदर्भ में नहीं है, बल्कि अब जो खतरा दिखाई दे रहा है वो ये है कि बाल ठाकरे के द्वारा बनाई गई Shiv Sena क्या अब Uddhav Thackeray के हाथों में रह पाएगी या Uddhav Thackeray को मुख्यमंत्री पद के साथ साथ Shiv Sena के अध्यक्ष का पद भी छोड़ना पड़ेगा। और छोड़ना क्या पड़ेगा, Shiv Sena से उनको बाहर ही तो जाने की नौबत नहीं आ पाएगी। घटनाक्रम कुछ इस तरीके से चल रहे हैं जिसमें Uddhav Thackeray अकेले असहाय से अपनी ही पार्टी में खड़े दिखाई दे रहे हैं। उनके साथ एन सी पी है, मतलब राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी है, शरद पवार है, उनके साथ कांग्रेस पार्टी भी है, लेकिन उनके अपने शिव सैनिक उनके साथ में नहीं है। आज Uddhav Thackeray ने पहले बताया कि उनको कोरोना हो गया है। कोरोना के चलते अन्य नेताओं के साथ अपनी मुलाकात को उन्होंने मुलतवी कर दिया था। कमलनाथ कांग्रेस के बड़े चेहरे हैं, इस संकट के समाधान के लिए पार्टी की ओर से महाराष्ट्र भेजे गए हैं, उनसे आज Uddhav Thackeray ने इसी कारण से मुलाकात नहीं की, लेकिन बाद में बताया गया कि Uddhav Thackeray ने शरद पवार से मुलाकात कर ली। कोविड के संदर्भ में भी खबर आ रही है कि पहले पॉजिटिव और नेगेटिव के संदर्भ में, लेकिन इन सब के बीच में महत्वपूर्ण बात जो हुई वह यह थी कि Uddhav Thackeray ने आज ऐलान किया वो पांच बजे फेसबुक लाइव करेंगे। माना गया कि वह फेसबुक लाइव के माध्यम से शिव सैनिकों से और महाराष्ट्र की जनता से संवाद करेंगे, लेकिन बाला साहब ठाकरे के काबिल बेटे समझे जाने वाले Uddhav Thackeray फेसबुक के माध्यम से सामने आए, लेकिन वो शेर की दहाड़, वो बाघ का दहलाना कहीं था नहीं। ऐसा लगा कि कोई बिल्ली मिमियासी रही है। Uddhav Thackeray निरी भाव से Eknath Shinde से बात करते हुए महसूस हुए, जो इस समय बगावत का मोर्चा थामे हुए गुवाहाटी में बैठे हुए हैं। क्या बोले Uddhav Thackeray? Uddhav Thackeray बोल रहे हैं कि मैं छोड़ दूंगा अगर शिवसैनिक मुझसे कहें, अगर विधायक मुझसे कहें, मैं मुख्यमंत्री का पद छोड़ दूंगा, अगर वो चाहते हैं मैं शिवसैनिक के सेना के प्रमुख का पद भी छोड़ दूंगा। कुल मिलाकर ये बाल ठाकरे की भाषा नहीं, ये Shiv Sena की भाषा नहीं, ये Shiv Sena का तेवर नहीं। तो क्या माना जाए कि इस जंग को अपनी हार के तौर पर Uddhav Thackeray ने मान लिया है? तभी वह कह रहे हैं सब कुछ छोड़ दूंगा, लेकिन छोड़ते भी नहीं। तो ये अजीबोगरीब स्थिति है। इन सबके बीच में महत्वपूर्ण घटनाक्रम दो तीन है। वो ये है कि सूरत में पाए जाने वाले Shiv Sena के बागी और कुछ निर्दलीय विधायक आज सुबह सुबह गुवाहाटी की ओर रुख कर लिए। वह गुवाहाटी में है, संख्या बल उनका लगातार बढ़ता जा रहा है। तकरीबन छियालीस विधायकों के हस्ताक्षर का पत्र जारी किया गया है Eknath Shinde की ओर से। बताया गया है कि महाराष्ट्र भाजपा के अध्यक्ष चंद्रकांत पाटिल भी गुवाहाटी के लिए रवाना हो गए और उनके साथ तीन विधायक और रवाना हुए हैं। दावा है कि पचास विधायक इस सरकार के खिलाफ बगावत करने के लिए तत्पर हैं। तो आज हम इसी पे बात करेंगे और समझने की कोशिश करेंगे कि Uddhav Thackeray किस हश्र की ओर जा रहे हैं, Shiv Sena किस ओर जा रही है और महाराष्ट्र की सियासत किस ओर जा रही है। इस चर्चा का हिस्सा बनने के लिए चार खास मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे आपका परिचय कराएं और राजनीति के इस घटनाक्रम पर कुछ गंभीर विमर्श करने की कोशिश करें। उससे पहले समय है आज के विचार सूत्र का। हमारा आज का विचार सूत्र ये कहता है कि politics is a science of human affairs and not and not mere group strategy. Some politicians know no politics but party politics. राजनीति मानवीय कार्य व्यापार का विज्ञापन है, केवल शासन संबंधी कौशल नहीं। कुछ राजनीतिज्ञ दलीय राजनीति के अतिरिक्त और किसी राजनीति को नहीं जानते। तो क्या चक्रवर्ती राजगोपालाचारी के द्वारा कही गई ये बात Uddhav Thackeray पे मुफीद है? क्या ये Eknath Shinde पे मुफीद है या महाराष्ट्र के राजनीतिज्ञों के संदर्भ में मुफीद है? ये हमारे विचार का विषय होना चाहिए। और इसी की रोशनी में अपनी चर्चा को आगे बढ़ाते हैं, जिसका हिस्सा बनने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं शिवराय कुलकर्णी जी, जो प्रवक्ता है महाराष्ट्र भाजपा के। हमारे साथ सलीम सारंग जी हैं, प्रवक्ता हैं एन सी बी के। हमारे साथ धनंजय परिहार जी हैं, जो प्रदेश अध्यक्ष हैं Shiv Sena की छत्तीसगढ़ इकाई के कई वर्षों से। और इन सब के बीच में तकनीकी राय देने के लिए हमारे साथ देवेंद्र वर्मा जी हैं, जो पूर्व प्रमुख सचिव हैं छत्तीसगढ़ विधानसभा के। आप सभी का स्वागत है। चर्चा की शुरुआत शिवराय कुलकर्णी जी से करते हैं और शिवराय कुलकर्णी जी से बातचीत इसलिए शुरू करना चाहते हैं कि लोग ये मान रहे हैं कि इकतीस माह पुरानी Uddhav Thackeray के नेतृत्व की ये महाविकास अघाड़ी सरकार के संदर्भ में भाजपा के प्रतिशोध लेने का समय आ गया है। भाजपा के लिए तकलीफ का विषय थी ये सरकार का होना, और कुल मिलाकर एक योजनाबद्ध तरीके से Shiv Sena के अंदर सेंधमारी करते हुए, Eknath Shinde को आगे करते हुए कुल मिलाकर भाजपा अपने लक्ष्य के नजदीक पहुंच गई है। तो शिवराय जी से जानने की कोशिश करते हैं कि क्या आपकी योजना वाकई सफलता के कगार पर आ गई है कि अभी भी कुछ आशंका है, कुछ घटित हो जाने को लेकर सचेत हैं आप, इसलिए खुलकर सामने नहीं आ रहे। थोड़ा शिवराय जी रोशनी दे।
मैंने खुलकर सामने आने का कोई सवाल नहीं। अभी आप बोल रहे थे कि भाजपा के प्रदेशाध्यक्ष चंद्रकांत पाटिल जी तीन एम एल एस को लेके गए हैं, तो ये सही नहीं है। वो चंद्रकांत पाटिल जो गुवाहाटी गए हैं वो Shiv Sena के आमदार है, उनका भी नाम चंद्रकांत पाटिल है, इसलिए कंफ्यूजन हो सकता है।
जी।
देखिए, ऐसा है कि जिस दिन से यानी जब महाराष्ट्र की जनता ने दो हज़ार उन्नीस के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी Shiv Sena को जनादेश दिया था, युति को यानी जो हमारा ये था गठबंधन था, उस गठबंधन को जनादेश दिया था और गठबंधन को जनादेश देने के बाद बेईमानी कर कर जनता से विश्वासघात करके मुख्यमंत्री पद पर Uddhav Thackeray जी विराजमान हो गए।
जी, जी।
तब तब से हम एक ही बात कह रहे हैं कि ये तीन पहिए वाली गाड़ी है, ये नहीं चलेगी, ये तिघाड़ी सरकार ये नहीं चलेगा और ये अंतर वो विरोध से गिरेगा।
जी, जी।
तो हमारा इसमें कोई रोल नहीं है।
जी।
हमारा सीधी सीधी बात है कि जो कोई मामला है वो Shiv Sena का अंदरूनी मामला है और Shiv Sena के इतने सारे विधायक इतने सारे विधायक जो उद्धव जी को ये बात समझा रहे हैं कि हमने वोट मांगे थे हिंदुत्व के आधार पर, हमारी हमारा जो डी एन ए है वो हिंदुत्व का है और आप हमारे विरोधी दलों के साथ जाकर एक जो हरदम सेकुलरिज्म की बात करते हैं, एंटी हिंदुइज्म की बात करते हैं, उनके साथ आप जा रहे हो, हम हमारी दिक्कत हो रही है जनता में।
जी जी।
इसलिए हम हिंदुत्व का और बाबा साहेब ठाकरे जी का जो विचार था वो विचार नहीं छोड़ेंगे। ये ये आवाज तो Shiv Sena के ज्यादातर विधायकों ने उठाया हुआ है और अभी अभी न्यूज ऐसी आ रही है कि जितने भी सांसद Shiv Sena के हैं उसमें के कुछ एक दो चार सांसद अगर छोड़ दिए तो बाकी सांसदों का भी उनके ऊपर, उद्धव जी के ऊपर दबाव है।
जी।
सामान्य शिवसैनिकों से जब हम बात करते हैं वो भी इसके ऊपर मायूस है कि Shiv Sena का हिंदुत्व जो है वो हिंदुत्व इन्होंने छोड़ दिया है केवल सत्ता के लिए, मुख्यमंत्री पद की कुर्सी के लिए। तो शिवसैनिक नाराज है, Shiv Sena के नेता नाराज है, वो Shiv Sena के नेता वो इस तरह की बात कर रहे हैं। इसमें भारतीय जनता पार्टी का कोई रोल नहीं है। Bharatiya Janata Party wait and watch की भूमिका में है।
क्या कमाल की बात है शिवराय जी, आपकी दलील पे, आपकी मासूमियत में कौन फिदा ना हो जाए देश का। आप इस पूरे घटनाक्रम से अपने दामन को इस कदर दूर रखे हुए हैं, देखकर बड़ा मुग्ध हो रहा हूं। लेकिन मेरे दो तीन सवाल हैं इनके बीच में आपसे। एक तो आपने कहा कि ये Shiv Sena ने, Uddhav Thackeray ने विश्वासघात किया, पर विश्वासघात की शुरुआत किसने की? चुनाव आपने और Shiv Sena ने मिलकर लड़ा था और आधी रात में शपथ लेने का फैसला अजीत पवार के साथ शिवराय कुलकर्णी जी आपकी पार्टी ने किया था। Uddhav Thackeray जी ने एन सी पी के साथ मिलकर सरकार बना ली तो ये गुनाह हो गया, विरोधी दलों के साथ में हाथ मिला लिया, जनता के साथ विश्वासघात हो गया।
नहीं नहीं
और माननीय देवेंद्र फडणवीस मुख्यमंत्री की और अजीत पवार उसी सरकार के अंदर उप मुख्यमंत्री की शपथ लेते हैं तो ये जनता के विश्वास के साथ खड़ा होना हो गया। समझना चाहेंगे शिवराय जी एक बात। दूसरा, आपसे समझना चाहेंगे शिवराय जी, भाजपा का कोई हाथ नहीं है, पर फिर भी भाजपा शासित प्रचंड बहुमत के राज्य गुजरात में जाते हैं, अचानक अल सुबह निकलते हैं तो भाजपा शासित असम के लिए कूच कर जाते हैं।
हिमांशु जी,
माननीय मुख्यमंत्री जी असम के खुद सारी व्यवस्थाओं को देख रहे हैं, थोड़ा समझना चाहते हैं आपके हाथ के बगैर ये सब साथ कैसे मिल रहा है?
नहीं नहीं, मैं बताता हूँ आपको। एक तो मैं आपके प्रति पूरा पूर्ण आदर भाव रखकर हिमांशु जी एक बात नम्रता से आपको कहता हूँ कि बेईमानी की शुरुआत हमने नहीं की थी आपके पास जो इन्फॉर्मेशन है थोड़ी आप याद कीजिए या थोड़ा थोड़ा पुरानी जानकारी फिर से एक बार ले लीजिए।
जी। जी,
गठबंधन का सरकार बनते वक्त एक नई बात उद्धव जी ने सामने लाई थी। उनका कहना था कि किसी बंद कमरे में उनको शब्द दिया गया है ऐसा शब्द किसी ने उनको नहीं दिया था।
जी।
हमारी और शिवसेना की शिवसेना का गठबंधन कोई नया गठबंधन नहीं था वो गए पच्चीस सालों से हमारा और उनका गठबंधन था और यह गठबंधन स्वर्गीय प्रमोद महाजन जी, गोपीनाथ मुंडे जी और बाला शिवसेना प्रमुख बाला साहब ठाकरे जी ने बनाया हुआ गठबंधन था इस गठबंधन का नियम पहले से चलते आ रहा है कि गठबंधन में जिस, जिस जिनके एम एल ए आमदार अधिक, जिनके विधायक अधिक, उनको मुख्यमंत्री पद दिया जाएगा।
जी। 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 जी
ये पहले से हमारा नियम रहा हुआ है गठबंधन का तो इस बार ये नियम कैसा, यही इस बार भी वही रहेगा।
जी।
लेकिन उन्होंने बात कही थी कि कोई बंद कमरे में मुझे कोई आश्वासन दिया गया था, कोई वचन दिया गया था, उसके ऊपर सभी खुलासे हुए, जो लोगों के नाम लिए गए उन्होंने खुलासे दिए। लेकिन इसके बावजूद कोई चर्चा न करते हुए, देवेंद्र फडणवीस जी के फोन न उठाते हुए, भाजपा से बात न करते हुए, जब राष्ट्रवादी कांग्रेस और कांग्रेस से हाथ मिलाना शुरू कर दिया उद्धव जी ने, तब जनता ने जिस भारतीय जनता पार्टी को सबसे अधिकतम मेंबर्स दिए थे, उस भारतीय जनता पार्टी के साथ कुछ कुछ मित्र राष्ट्रवादी से आकर मिले थे, जो राष्ट्रवादी से गुट तोड़कर आए थे, उनके साथ सरकार बनाने का अगर मौका मिलता है तो हम तो कोई यहाँ भजन पूजन करने तो बैठे नहीं है।
जी,
तो हम हमने प्रयास किया था, हम हम झूठ हम, हम उसको झूठलाते नहीं है।
जी।
लेकिन आप अगर जिन बाला साहब ठाकरे ने जिंदगी भर कांग्रेस को कांग्रेस को विरोध किया, राष्ट्रवादी कांग्रेस को विरोध किया, बाला साहब ठाकरे जी के खुद के शब्द थे कि शरद पवार मेरे मित्र होने के बावजूद भी मैं बोलता हूं कि शरद पवार पर एक प्रतिशत भी किसी ने विश्वास नहीं करना चाहिए, धोखेबाज है, ऐसा बाला साहब कहते थे। उन पवार जी के साथ Uddhav Thackeray उनके गोद में जाके बैठ गए, तो हम क्या करें? तो उसके बाद में हमने विरोधी पक्ष की भूमिका अपनाई, हमने कोई बेईमानी नहीं की, हमने कोई बेईमानी नहीं की। हमने ढाई साल इस राज्य में जनता को न्याय मिलना चाहिए, किसानों को न्याय मिलना चाहिए, बिजली के प्रॉब्लम है, पानी के प्रॉब्लम है, किसानों की कर्ज माफी नहीं हुई, किसानों को नुकसान भरपाई नहीं हुई, कोरोना में भ्रष्टाचार हुआ, हिंदुत्व का मुद्दा छोड़ के पालघर में दो साधु मारे गए, कंगना रानावत का घर गलत तरीके से तोड़ा गया, भारतीय जनता पार्टी शिवसेना भारतीय जनता पार्टी के हजारों कार्यकर्ताओं पर अपराध दर्ज किए गए, उनको जेल में डाला गया। कोई भी बात अगर सोशल मीडिया पे कह देता है तो यहाँ पर एक डिक्टेटरशिप उद्धव जी ने लाई थी। इन सभी बातों के खिलाफ, जनता के प्रश्नों के खिलाफ भारतीय जनता पार्टी लड़ती रही। आज आपने जो दूसरा सवाल मुझे पूछा मुझे आप बताइए भाई साहब कि जो बात, जो लोग हिंदुत्व की बात कर रहे हैं और जो लोग हिंदुत्व की बात कर रहे हैं, हिंदुत्व रक्षा की बात कर रहे हैं, हमने हिंदुत्व के लिए हमारी पार्टी आगे आएगी और कुछ अच्छा करेगी महाराष्ट्र के लिए बात करते हैं, उनकी भी राजनीति में मित्र हैं, उन मित्रों ने उनको जरूर मदद की होगी, क्यों नहीं करेंगे?
जी। जी, जी, जी।
राजनीति में उनके जो भी मित्र, उनके संबंध है, गुजरात में भी है, असम में भी है, और Eknath Shinde जी जो है दबंग नेता है एक महाराष्ट्र का एक बड़ा समूह जब बोलता है कि हमको हिंदुत्व के लिए काम करना है, हम धर्मवीर आनंद दिघे जी के सानिध्य में रह चुके हैं और शिवसेना प्रमुख बाला साहेब ठाकरे के हिंदुत्व पर काम करने वाले हैं, तो इन लोगों को जो कोई सहकार्य होगा वो सहकार्य क्यों नहीं करेगा कोई?
जी।
ये तो होता है, सहकार्य की भावना तो होती है, उस सहकार्य की भावना से जो होता होगा वो होता होगा। बाकी ये हमने सेन लगाई है और इनको हमने प्रेरित किया है कि आप उद्धव जी से तोड़ के जाओ, इसमें हमारा कोई संबंध नहीं।
तो शिवराय जी साफ तौर पर इनकार कर रहे हैं, भाजपा का कोई हाथ इसमें नहीं है, जो कुछ भी है शिवसेना का अंदरूनी मसला है। और एकनाथ जी ने अपने संबंध इतने कमाए हैं देश भर में, हिंदुत्व के लिए काम करने वाले लोगों की भावना इतनी है, गुजरात से लेकर असम तक वो सब निजी हैसियत में मदद कर रहे हैं, भाजपा का कहीं कोई हाथ नहीं है, शिवराय जी बोल रहे हैं। देश यकीन करना चाहे तो करे, नहीं करना चाहे तो नहीं करे। लेकिन धनंजय परिहार जी के पास में मैं जरूर जाना चाहता हूं और धनंजय परिहार जी से जानना चाहता हूं, बतौर शिव सैनिक आज कितनी लज्जा अनुभव कर रहे हैं आप? जिस शिवसेना को एक तेवर के लिए, एक आक्रामकता के लिए, एक उग्रता के लिए पहचाना जाता था, जिस शिवसेना की पहचान हिंदुत्व के संदर्भ में थी, आज उसके शिवसेना प्रमुख एक निरी भाव से रूबरू हुए। कितना मन दुखा बाल ठाकरे की आन बान शान के उत्तराधिकारी को इस तरीके से देखकर। वो बोल रहे हैं, शिवसैनिक बो, बोल दें मैं पद छोड़ दूंगा, मुख्यमंत्री भी छोड़ दूंगा, शिवसेना प्रमुख भी छोड़ दूंगा। लोग विरोध करते हुए चले गए। Eknath Shinde ने साफ तौर पर कह दिया है कि भाई इन कांग्रेस और एन सी पी के साथ सरकार रहना स्वीकार नहीं, भाजपा के साथ बनाओ, हम लोग साथ हैं। क्यों नहीं छोड़ देते Uddhav Thackeray? कथनी और करनी के संदर्भ में ये अंतर धनंजय जी परिहार जैसे तमाम शिव सैनिकों का दिल कितना दुखा रहा है।
आदरणीय द्विवेदी जी, कुलकर्णी जी, सारंग जी, आप सबको हर हर महादेव और उद्धव जी, हम लोग को लगता है, पूरे देश में शिव सैनिकों को लगता है कि इनसे सज्जन मुख्यमंत्री तो शायद ही पूरे देश में कोई होंगे।
जी। जी
ये बहुत सज्जन, बहुत ही सज्जन है और चूंकि राजनीति के खिलाड़ी नहीं थे इसलिए भाजपा इतना खेल ली और ये भाजपा, ये अभी आदरणीय कुलकर्णी जी बोल रहे थे कि ये बहुत स्वच्छता, राजनीतिक स्वच्छता का पालन करते हैं, सिद्धांतों आदर्शों पर चलते हैं।
जी। जी।
तो महबूबा मुफ्ती से इन लोगों ने क्यों कॉम्प्रोमाइज किया था?
जी।
ये ये पहला सवाल तो सबसे बड़ा यही है। उनसे तो कहीं ज्यादा देशभक्त कांग्रेस और एन सी पी है, महबूबा मुफ्ती से तो कहीं ज्यादा। उनसे जो अलायंस के लिए जो बोल रहे थे, ये हमारा कहना इस पे एकदम क्रैश करना है और गोवा गोवा का, कर्नाटका का, और और समझ लीजिए आपकी इन लोगों ने दोनों तीनों जगह पर जहां पे कम थे एम पी में भी, इन सारी जगहों पर इन लोगों ने गवर्नमेंट को पलटा के वहां पे गवर्नमेंट बनाया।
जी। जी।
मैंने इन शुचिता शुचिता का जो पालन करते हैं, सिद्धांतों का पालन करते हैं, आदरणीय हमारे भाजपा के जो प्रवक्ता महोदय महाराष्ट्र के बोल रहे थे, मैं इनसे जानना चाहता हूं कि गुवाहाटी का होटल का बुकिंग छह दिन पहले कैसे हुआ?
जी।
Shiv Sena ने नहीं कराया, शिंदे जी ने नहीं कराया, उद्धव जी ने नहीं कराया, एन सी पी ने नहीं कराया, कांग्रेस ने नहीं कराया, तो ये आखिरकार बुकिंग किसने कराई? और ये शिंदे जी जब जाते हैं अपने साथ विधायकों को लेके, तो उन्होंने अभी तक नहीं बोला कि वो अलग है या उन्होंने Shiv Sena से छोड़ दिया है। वो बोलते हैं मैं बागी भी नहीं हूं, मैं शिव सैनिक को बोलते हैं। और वो पहले जाते हैं सूरत और सूरत से जाते हैं गुवाहाटी।
जी।
तो ये ये जो कॉन्स्पिरेसी है ना, ये कॉन्स्पिरेसी थ्योरी हमारा ये जानना है, देश जानना चाहता है कि आपने गोवा में कैसे किया था, कर्नाटक में कैसे किया था और एम पी में कैसे किया।
परिहार जी, भाजपा ने क्या किया ये बहुत चिंता का विषय नहीं है।
जी बिल्कुल नहीं।
चिंता का विषय, परेशानी का विषय, जिन शिव सैनिकों के समर्पण की दुहाई दी जाती थी, जिस सैनिकों की ठाकरे परिवार के प्रति निष्ठा की मिसालें दी जाती थी, वो शिव सैनिक, वो Shiv Sena के तमाम विधायक अपने ही नेता के निर्णय के खिलाफ एकजुट हुए नजर आ रहे हैं।
जी जी जी
और आपके माननीय Uddhav Thackeray कह रहे हैं मैं मुख्यमंत्री तो क्या है, अब तो Shiv Sena प्रमुख का पद भी छोड़ने के लिए तैयार हूं। Shiv Sena ठाकरे परिवार के हाथों से बाहर जा रही है।
ये सब ये
ये बात तकरीबन बीस साल से Shiv Sena के प्रदेश प्रमुख बनकर बैठे धनंजय परिहार को कितना परेशान कर रही है और आप जैसे लोग इसमें कितनी बेचैनी महसूस कर रहे हैं।
आदरणीय
एक सवाल ये, दूसरा रुक जाइए, दूसरा सवाल ये कि किसके साथ हैं धनंजय परिहार जैसे लोग?
आदरणीय इसमें बेचैनी इसमें बेचैनी जी
Eknath Shinde जो कह रहे हैं हम हिंदुत्व के लिए समर्पित हैं, बाल ठाकरे के विचार के लिए समर्पित हैं, बाल ठाकरे की शैली के लिए समर्पित हैं। दूसरी तरफ Uddhav Thackeray जिनके संदर्भ में शिवराय कुलकर्णी जी बता रहे हैं पवार जी की गोद में बैठे हैं, कांग्रेस के हाथ पैर दबा रहे हैं और इसके साथ जैसे तैसे भी अपनी सरकार चलाने की कोशिश कर रहे हैं। किसके साथ हैं?
जी मैं बताना चाहता हूं कि Shiv Sena हमेशा से हिंदुत्व का साथ दिया।
जी
हमको भी हमारे प्रदेश में चौंतीसवां साल चल रहा है, हमने कभी हिंदुत्व का साथ नहीं छोड़ा, देशभक्ति का साथ नहीं छोड़ा।
जी।
हम हमेशा स्थानीय लोगों के हितों की लड़ाई हम लगातार लड़ते रहे।
जी।
जबकि भाजपा का हमारे स्टेट के अंदर में ऐसा कोई भी अभियान इन लोग का कभी नहीं रहा।
जी।
जबकि भाजपा जब यहाँ सत्ता में रही तो सबसे ज्यादा जो ईसाई कन्वर्जन था वो इन्हीं के समय पे हुआ, इनके पंद्रह साल बारह साल के इतिहास में हुआ।
जी।
और हमारा ये कहना है कि हम लोग को ये लग रहा है कि जिस दिन जिस दिन सुबह जाके भाजपा ने जिस दिन जाके ओथ लेना चालू कर रहे थे ये, और उस दिन जब इनकी गवर्नमेंट नहीं बन सकी उस दिन ये ये लिख दिया गया था, उपन्यास का ये पहला चैप्टर वो था, उसके बाद आखिरी चैप्टर इन्होंने ये लिख दिया था कि पार्टी को ऐसा ध्वस्त करना है कि पूरी खत्म हो जाए और ठाकरे परिवार की तरफ से हटा दिया जाए, लोगों को तोड़ लिया जाए।
जी
तो जो लोग चुनाव जीत के चले गए इसका मतलब ये नहीं कि सिर्फ वही पार्टी है, पार्टी उसके अलावा भी बहुत है। हम लोग को तो ये शर्म आ रही है कि ऐसे लोग चुनाव जीत के गए जो चंद पैसों के लिए या कुछ और किसी।
तो धनंजय परिहार जी का कहना अलग है। उनका कहना यह है कि भाई जो विधायक चुने गए हैं अगर वो अलग चले गए, इसका मतलब ये नहीं है कि पार्टी अलग चली गई, बल्कि वो तो इस बात से शर्मसार है कि कैसे लोग चुने गए जो अपनी पार्टी और अपने नेता के साथ खड़े होने के लिए तैयार नहीं है और दिशा बदल रही है।
बिल्कुल जी, बिल्कुल जी, बिल्कुल
तो कैसे लोगों के साथ खड़े हो गए? एन सी पी के साथ खड़े हो गए। एन सी पी के सलीम सारंग जी मेरे साथ में हैं। Shiv Sena और Shiv Sena के कार्यकर्ता इस बात से बड़े नाराज हैं सलीम जी कि आप जैसे लोगों के साथ ये पार्टी खड़ी हो गई।
जी।
शिवराय कुलकर्णी जी भी बता रहे हैं, बताइए कैसी पार्टी और कैसे नेता हैं Uddhav Thackeray, जिनके खिलाफ उनके पिताजी जिंदगी भर लड़े, उनके साथ खड़े हो गए। कितना अपराध बोध आ रहा है सलीम जी आपको आज Shiv Sena की ये हालत देख के? कितना आपको लग रहा है कि आपके कारण से Shiv Sena के अंदर ऐसा दुर्भाग्यपूर्ण दिन देखने का अवसर आ गया है? एक पार्टी बिखर रही है, एक पार्टी छितरा रही है, ठाकरे परिवार के हाथों से Shiv Sena छिनती जा रही है। कितना अंदर से आत्मग्लानि है सलीम जी आपको?
देखिए, ये आज ढाई साल बाद अगर किसी को ये बात की ये बात याद आती है कि हम एन सी पी के साथ गए और उनके साथ नहीं जाना था, तो ढाई साल पहले ही वो डिसाइड करना चाहिए था उनको कि हमको नहीं आना चाहिए एन सी पी के साथ।
जी,
बात ये नहीं है, बात ये है कि बी जे पी का साथ इन्होंने छोड़ा क्यों?
जी।
बी जे पी का साथ छोड़ने के पीछे ये सारे आमदार थे, इन्होंने साथ में मिलकर कलेक्टिवली डिसीजन लिया था और कलेक्टिवली एन सी पी के साथ आए।
जी।
अब बी जे पी की ये वेंडेटा पॉलिसी जो है, जो टारगेट करने की पॉलिसी है, कहीं ना कहीं कल ही मैं आपसे इस शो में आपसे बात भी कर रहा था कहीं किसी को डरा धमका के तो नहीं रखा गया गुजरात में, कहीं किसी पे कोई बंदिश तो नहीं रखी गई है।
जी,
आज ही हमारे एक आमदार नितिन देशमुख साहब आए वहां से, उनका स्टेटमेंट है कि मुझे डराया धमका के जबरदस्ती हॉस्पिटल लेके गया, पता नहीं कौन सी इंजेक्शन मार रहे थे। तो अभी जब तक ये जितने आमदार उनके पास है वहां पर, वो जब तक मुंबई आते नहीं है, महाराष्ट्र आते नहीं है, तो पता नहीं चलता है कि इनके जो लेटर लिखे हुए सिग्नेचर जो वो शो हो रही है चैनल पे, वो ऑथेंटिक है कि नहीं है।
जी,
उस पर सवाल यह है कि न्यूज जाता रही है। अभी नितिन जी ने कहा कि ये सिग्नेचर मेरा है नहीं है, तो ऐसे बहुत सारे सवाल आते हैं इस पर। और सबसे बड़ी बात अगर आप इसकी
सलीम जी विनम्रता पूर्वक रोकूंगा, सवाल है कहां? सवाल तब तक रहते जब तक Uddhav Thackeray अपने आप में दमखम दिखाते। जिस नेता को बनाए रखने के लिए आप संघर्ष कर रहे हैं, उसने तो हथियार आज शाम को पांच बजे देश के सामने डाल दिए। उन्होंने बोल दिया मुख्यमंत्री पद छोड़ने के लिए तैयार हूं, अध्यक्ष पद छोड़ने के लिए तैयार हूं। तो अब इसके बाद में आपके संदेह संबंधी सवालों को मान्यता देने का आधार कहां रहा? आपका नेता, क्योंकि सरकार का आप हिस्सा हैं जिसके, उसके मुखिया हैं Uddhav Thackeray, उन्होंने दोनों पेशकश कर दी है, भाई पार्टी का अध्यक्ष पद भी छोड़ दूंगा, मुख्यमंत्री पद भी छोड़ दूंगा।
नहीं नहीं
तो सलीम जी अब गुंजाइश रह गई क्या? मानिए ना कि बाजी आपके हाथ से फिसल रही है।
सर, ये इस बात पर इस बात को आप अगर दूसरे तरीके से देखना चाहिए ना आपको कि इतने बड़े लीडर होके इस, इसको सेक्रीफाइस कर रहे हैं अपनी पोजीशन, इसके लिए भी एक जिगर चाहिए इंसान को कि वो अपने सामने से बोल रहे हैं अगर आपको मेरी कुर्सी से तकलीफ है, मेरी पोजीशन से तकलीफ है, या आप चाहते हो कि मैं लीडर ना बनूं तो मैं रिजाइन करता हूँ।
जी बताइए। जी।
तो इस, इस बात को अगर शिवसैनिक को जो नाराजगी थी वो यहाँ आके बात करना चाहिए, वो तो मुख्यमंत्री के पोजीशन भी छोड़ने को तैयार है इस चीज को लेकर।
जी।
तो कहीं ना कहीं जो लोग वहाँ हैं जब यहाँ आके इनसे सामने रूबरू बात करेंगे, अभी फोन पे बात की
अच्छा सलीम जी, तो थोड़ा और विस्तार देता हूं। आप इस बड़प्पन की, इस उदारता की, इस महान सोच की सराहना कर रहे हैं। आज कैबिनेट की बैठक बुलाई थी Uddhav Thackeray जी ने, आठ Shiv Sena से जुड़े हुए मंत्री शामिल नहीं हुए और उनमें एक नाम आदित्य ठाकरे का भी था। आदित्य ठाकरे ने अपने प्रोफाइल से मंत्री पद हटा दिया है। क्या कहते हैं, ये भी उदारता है या कुल मिला के ये हथियार गिराना है युद्ध की भाषा में?
नहीं नहीं इसको इसको हथियार गिराना कैसा बोल सकते हैं कि अगर इसमें कंसर्न बोल सकते हैं कि एक लीडर को कंसर्न है कि उनके जो लोग हैं, जो आमदार चुन के आए, वो कोई बीजेपी रूल स्टेट में है, कहीं उनकी पोजीशन क्या है वो भी तो समझना होगा ना कि एक कंसर्न है उनके चेहरे पे, वो कहीं ना कहीं दुखी है कि मेरे लोग वहां गए, उनकी हालात क्या है, वो हालात पे ठीक तो है कि नहीं है। अगर आप देखेंगे बीजेपी की, मैं आपको देखो सबसे बड़ी,
अरे तो मुझे समझाइए ना सलीम जी, आदित्य ठाकरे कैबिनेट की बैठक में शामिल नहीं हुए, ये कौन सा दुख का प्रकटीकरण है? ये कौन सी व्यथा की अभिव्यक्ति है? ये कौन से अपने साथियों के प्रति वेदना का प्रकटीकरण है आपके अनुसार?
तो आ, आपके हिसाब से अगर उन्होंने आदित्य ठाकरे अगर शामिल नहीं है तो क्या कहीं वो भी बीजेपी के साथ तो नहीं मिले, ऐसा आप सवाल उठा रहे हो क्या?
नहीं, मैं तो केवल इतना मान रहा हूं कि आदित्य ठाकरे ने मान लिया कि बाजी हमारे हाथ से चली गई, और कुल मिला के Uddhav Thackeray भी यही कहते हुए दिखाई दिए कि मैं पद छोड़ने के लिए तैयार हूं।
उसका बोलने का नहीं नहीं आदित्य
एक सरकार का मुखिया, एक पार्टी का मुखिया, और उस पार्टी का मुखिया जिसके नेतृत्व एक समय में बाल ठाकरे जैसी शख्सियत करती थी, जिसके बोलने मात्र से लोग अपने हथियार गिरा दिया करते थे, आज उस पार्टी का मुखिया इतने निरीह भाव से बोलता हुआ दिखाई दिया। खारिज कर दें हम उसे। Shiv Sena में ये पहली बगावत नहीं, छगन भुजबल की भी बगावत हम लोगों ने देखी, नारायण राणे की भी देखी, और उसकी प्रतिक्रिया में हमने बाल ठाकरे की दहाड़ भी देखी।
नहीं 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 आप
क्या आपको नहीं लगता है कि Uddhav Thackeray के आज के इस बयान ने, इस वक्तव्य ने पूरे देश में एक निराशा पैदा कर दी?
नहीं, आपने जो उदाहरण दिया है राणे साहब का या भुजबल साहब का, जो भी उदाहरण दिए हो Shiv Sena को लेकर, हालांकि ये Shiv Sena के अंदरूनी मामला है, इस पे मुझे ज्यादा बोलना नहीं चाहिए, फिर भी मैं आपको बताऊं, ये लोग महाराष्ट्र में ही थे, तो ये जो भी चीज थी सामने थी तो पता था कि हाँ ये नाराजगी के चलते ये पार्टी छोड़ रहे, लेकिन अब की बार जो लोग है ये महाराष्ट्र में नहीं है ना, ये महाराष्ट्र के बाहर है और ये जिस जगह पे है इनका कंसर्न है, इनकी इनका फिक्र है कि ये लोग वाकई में सही है कि नहीं है।
जी। जी जी।
एक बार ये जब हमारे पास महाराष्ट्र में आते हैं, इनसे बात करने के बाद तो पता चलेगा।
तो कुल मिलाकर सलीम जी इस बात पे टिके हैं, एक बार महाराष्ट्र में आओ फिर देखें तुम वाकई कितने दुखी हो, तुम्हारी परेशानी वाकई अपनी है या भाजपा की परेशानी जो है कैसेट के तौर पर तुम्हारे द्वारा सुनाई जा रही है देश को और प्रदेश को। शिवराज जी सारे निशाने पर आप हैं, आपके पास लौटूंगा, लेकिन मेरे साथ में तकनीकी मामलों पर चर्चा के लिए देवेंद्र वर्मा जी हैं, संसदीय ज्ञान के मर्मज्ञ हैं, छत्तीसगढ़ विधानसभा के पूर्व प्रधान सचिव हैं, वो मेरे साथ में हैं। एक मामला चल रहा था देवेंद्र वर्मा जी, कुल छप्पन सदस्य हैं शिवसेना के, दो सौ अठासी सदस्य महाराष्ट्र विधानसभा के अंतर्गत, और उसमें से चौंतीस विधायक हस्ताक्षर कर रहे हैं Eknath Shinde के साथ, बाईस विधायक अब तक खड़े हैं Uddhav Thackeray के साथ। तकनीकी पहलू आपके अनुसार?
जी नहीं तो इसमें पार्टी पार्टी में डिवीजन के बारे में आप पूछ रहे हैं?
जी देवेंद्र जी। जी
नहीं, देखिए क्या है कि पार्टी में डिवीजन और विधायक दल में डिवीजन, ये दोनों अलग अलग चीजें हैं।
जी।
दल बदल कानून या जो टेंथ शेड्यूल है उसमें केवल विधायक दल में डिवीजन का प्रावधान है।
जी।
यदि विधायक दल में डिवीजन होता है तो केवल पार्टी में डिवीजन नहीं माना जाएगा, केवल विधायक दल में वो लेजिस्लेचर पार्टी का डिवीजन है। और यदि ये छप्पन में से जैसा आप कह रहे हैं कि चौंतीस विधायक अभी Eknath Shinde के साथ में चले गए हैं, तो निश्चित तौर पर अब ये चौंतीस विधायक क्या करते हैं, क्या एक ये अलग दल बनाते हैं, क्योंकि टू थर्ड टू थर्ड होना जरूरी है और टू थर्ड के लिए करीब थर्टी सेवन विधायक थर्टी सेवन विधायक चाहिए टू थर्ड के लिए।
जी, थर्टी सेवन जी।
यदि ये थर्टी सेवन विधायक हो जाएंगे तब तो ये टू थर्ड होगा और पार्टी में डिवीजन होगा, लेकिन यदि उससे कम होगा तो निश्चित तौर पर इनके खिलाफ, इनके विरुद्ध एंटी डिफेक्शन के प्रावधान अट्रैक्ट हो सकते हैं।
जी। जी।
लेकिन ये तो जब बिल्कुल निश्चित हो जाएगा कि वास्तव में कितने विधायक इनके साथ में है, अभी तो बहुत अनिश्चित सा है।
नहीं, इसमें दो पहलू हैं देवेंद्र जी इसके संदर्भ में।
चौंतीस विधायकों में दस जी।
कल Uddhav Thackeray ने शिवसेना विधायकों की बैठक बुलाई थी, बताया गया कि कुल जमा बाईस विधायक इकट्ठे हुए और उस और उसमें फैसला लिया गया कि Eknath Shinde को नेता पद से हटाया जाता है और उनके स्थान पर चौधरी जी को नेता बना दिया गया।
जी बाईस गए जी जी
यह फैसला विधि मान्य है, विधि सम्मत है, या आपके अनुसार इसकी कोई वैधता नहीं है?
जी
दूसरा घटनाक्रम यह है कि Eknath Shinde ने आज पार्टी के चीफ विप भरत गोगावले को नियुक्त किया है।
इसकी मेरे
क्या Eknath Shinde चौबीस घंटे के बाद उठाए गए कदम को विधानसभा अध्यक्ष के द्वारा मान्यता दी जाएगी, या जब वो विधायक दल के नेता ही नहीं रहे तो चीफ विप के संदर्भ में उनके द्वारा उठाए गए कदमों की कोई वैधता रह ही नहीं जाएगी?
नहीं, देखिए, पार्टी अध्यक्ष विधायक दल के नेता को हटा नहीं सकता। विधायक दल के नेता को तो टेक्निकली विधायक ही चुनते हैं, इसलिए जब तक विधायकों का बहुमत उनके साथ में है तब तक तो नेता है।
जी। जी
पार्टी अध्यक्ष उसको नेता पद से न तो हटा सकते हैं और न ही चीफ व्हिप को पार्टी अध्यक्ष बदल सकते हैं। ये तो पूरा आज जो जुरिडिक्शन है ये Eknath Shinde का है कि वो किसको चीफ किसको व्हिप बनाए और व्हिप को परिवर्तित करें।
जी।
लेकिन यदि ये इसके संबंध में जो Eknath Shinde हैं, इनका जो पक्ष है वो ज्यादा मजबूत है, क्योंकि विधायक दल के वो नेता है और नेता होने के नाते उनको ये सारे अधिकार हैं व्हिप को नियुक्त करने का, व्हिप जारी करने का और ये सारी चीजें।
तो कल जो विधायक पद से हटाने की घोषणा Uddhav Thackeray के द्वारा की गई विधायक दल की बैठक के माध्यम से, उसकी कोई वैधता नहीं है आपके अनुसार?
मेरे हिसाब से उसकी कोई वैधता नहीं है, क्योंकि
या विधानसभा अध्यक्ष की मर्जी ही सर्वोपरि है? विधानसभा अध्यक्ष ने कहा हट गए तो हट गए, और विधानसभा अध्यक्ष ने कहा नहीं अभी आप हैं तो हैं।
नहीं, उसकी उसकी कोई वैधता नहीं है। जो पार्टी जो केवल बाईस विधायक यदि ये निर्णय कर रहे हैं कि विधायक दल के नेता को हटाना है तो ये बहुमत नहीं है उनके पास में। विधायक दल का नेता विधायकों के बहुमत से चुना जाता है और बहुमत से ही हटाया जा सकता है टेक्निकली।
तो अब हम अपनी चर्चा को थोड़ा विस्तार देते हैं। Eknath Shinde को आमंत्रण है, आप आइए, आप संभाल लीजिए, आप पार्टी का नेतृत्व कर लीजिए। शरद पवार ने भी बोला है Eknath Shinde को कुर्सी सौंप दो, ऐसी खबरें भी आ रही हैं। शिवराय जी, Eknath Shinde इस बात के लिए इच्छुक हैं कि भाजपा के साथ सरकार बनाई जाए।
जी
क्या Eknath Shinde का नेतृत्व भाजपा को स्वीकार है? क्या भारतीय जनता पार्टी Eknath Shinde के नेतृत्व की सरकार में सहयोगी बनने के लिए तैयार है? क्या देवेंद्र फडणवीस उनकी सरकार में मंत्री रहे, Eknath Shinde के नेतृत्व में काम करने के लिए तैयार है? ये जानने में दिलचस्पी है। क्या Eknath Shinde अपनी ही सरकार को गिराकर और क्या हासिल करने जा रहे हैं, इस पर थोड़ा विस्तार देंगे शिवराय जी? क्या चल रही है बातचीत आपकी?
हाँ बिल्कुल। एक तो पहले मैं अपने एन सी पी के भाई साहब सलीम सारंग जी बात कर रहे थे, उनको थोड़ा बता दूं कि छगन भुजबल जी जब गए थे Shiv Sena छोड़कर, तो वो तो ऐसा पीरियड था कि उस जमाने में कोई आसाम नहीं था और ना कोई गुजरात नहीं था।
जी
वो तो मुंबई के मुंबई में, जिस मुंबई को Shiv Sena प्रमुख बाला साहेब ठाकरे ठाकरे जी का गढ़ माना जाता है, उसी गढ़ में शरद पवार जी ने खुद Shiv Sena को सेंध लगाई थी।
जी
उसी शरद पवार जी के साथ उद्धव जी ने हाथ मिलाया है, उसी शरद पवार जी के साथ जिन्होंने पहला झटका बाला साहेब ठाकरे जी को दिया था, करारा झटका छगन भुजबल और बारह आमदारों का।
जी जी
ये बारह आमदार शरद पवार जी ने तोड़े थे, मुंबई में रखे थे, और क्या क्या हुआ था, कैसा हुआ था महाराष्ट्र के राजनीति में सबको उस बारे में पता है। ये पहली बात।
जी।
दूसरी बात कि Eknath Shinde जी ने Eknath Shinde जी ने अभी तक किसी से कोई बात नहीं की है। Eknath Shinde जी की बात चल रही है शिवसेना पक्ष प्रमुख और महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री Uddhav Thackeray जी से।
जी।
हम तो टीवी पर देख रहे हैं, आपके माध्यम से देख रहे हैं हिमांशु जी, तो हिमांशु जी आपके माध्यम से हम देख रहे हैं कि वहां पर उन्होंने प्रस्ताव ये दिया है कि हमारी बड़ी दिक्कत हुई है, आपने राष्ट्रवादी के साथ हाथ मिलाया, आपने कांग्रेस के साथ हाथ मिलाया, आपने हिंदुत्व छोड़ दिया, औरंगजेब की कब्र पर जाकर, मजार पर जाकर जो लोग वहां पर फूल माला अर्पित करते हैं उनके साथ भी आप वोटों के लिए आजकल हाथ मिलाने लग गए हैं।
जी। जी।
टीपू सुल्तान सेना से भी हाथ मिलाने लग गए, अबू आजमी से भी आप हाथ मिलाने लग गए। ये प्रॉब्लम है जो पैंतालीस आमदार है, मैं मैं तो टीवी पर देख रहा हूँ, चौंतीस लोगों ने तो कल उसके ऊपर सिग्नेचर किया था, लेकिन आज मुंबई के फिर से दो निकल गए।
जी। जी। जी।
चंद्रकांत पाटिल जी जो जलगांव के आमदार है उनके साथ में तीन फिर से निकल गए। अब जो आसाम में नहीं है, जो गुवाहाटी में नहीं है, जो सूरत में नहीं है, वो एम पी भी लेटर लिख रहे हैं। आज भावना गवली नाम की जो सांसद है, उस सांसद ने उद्धव जी को पत्र लिखा है। उस पत्र में उन्होंने कहा है कि मुझे आज भी लगता है कि हमने शिवसेना प्रमुख बाला साहेब ठाकरे जी का हिंदुत्व नहीं छोड़ना चाहिए, हमने भाजपा के साथ जाना चाहिए, ये उन्होंने लिखा है। अब उनके ऊपर तो कोई नितिन देशमुख जैसा दबाव नहीं। अब नितिन देशमुख की जो स्टोरी है, अगर कल परिवर्तन होता है तो उनकी नार्को टेस्ट जरूर करेंगे, उनकी नार्को टेस्ट करना जरूरी है।
जी।
नितिन देशमुख की उन्होंने जो स्टोरी बताई है किसी फिल्म के स्टोरी से कोई कम नहीं है। वो ठीक है, बहुत एंटरटेनमेंट हो रही है आज दिन भर महाराष्ट्र की राजनीति में। नितिन देशमुख जी की स्टोरी जो
अच्छा शिवराय कुलकर्णी जी, मैं आपका से एक बात समझना चाहता हूं, आप हमारे भरोसे इतने ज्यादा है, मुझे पता नहीं था कि जो भी जानकारी है वो आपके टीवी चैनल के माध्यम से है। अभी दस मिनट पहले ही आपने बोला हम राजनीति में कोई भजन पूजन के लिए थोड़े ही हैं। इतना बड़ा घटनाक्रम महाराष्ट्र की सियासत में चल रहा है, महाराष्ट्र के सबसे बड़े सियासी दल आप हैं, महाराष्ट्र की जनता ने सबसे ज्यादा सीटें आपकी पार्टी को सौंपी है, और ऐसे महत्वपूर्ण राजनीतिक घटनाक्रम के दौरान आप वाकई भजन पूजन में लगे हुए, ऐसा आपकी बातचीत से लग रहा है।
नहीं नहीं हम देखो देखो देखिए नहीं नहीं हम क्यों नहीं कर रहे हैं, हम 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 सिर्फ
वाकई ऐसा है? आपको इस बात से कोई सरोकार नहीं है कहां क्या चल रहा है?
देखिए हिमांशु जी, हमने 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 अभी विधान परिषद की पांचों जगह हमने जीती हुई है।
जी।
राज्यसभा के चुनाव में भी हमने करारा झटका उनको दिया हुआ है।
जी।
उनके वोट फूटे, कांग्रेस के वोट फूट गए, कांग्रेस की अवस्था बहुत क्षीण हो गई महाराष्ट्र में। अभी तो Eknath Shinde जी के इस माहौल में कांग्रेस की चर्चा नहीं हो रही, नहीं तो कांग्रेस के भी वोट फूटे हैं, शिवसेना के भी वोट फूटे हैं।
जी।
इसके बाद में अभी तो ऐसा है कि अगर ये सरकार इनके अंतर्विरोध से गिरती है तो कोई चुनाव नहीं लगने वाले।
जी।
उस समय अगर देवेंद्र जी को भारतीय जनता पार्टी को सरकार बनाने के लिए बुलाया जाएगा तो हम विचार करेंगे, लेकिन तब तक तब तक जब तक मुख्यमंत्री जी जो बता रहे हैं, अभी भी बता रहे हैं कि मेरे पास आओ, मुझे बताओ। ढाई साल शिंदे जी बोल रहे हैं कि ढाई साल हम बार बार बता रहे हैं कि मुख्यमंत्री घर के बाहर निकलते नहीं, मुख्यमंत्री हरदम क्वारंटाइन रहते हैं। पूरे ढाई साल के कार्यकाल में मुख्यमंत्री छह या सात बार बाहर निकले, जहां भी गए खुद कार चलाते हुए गए, किसी से बात होती नहीं, और विधायकों के विधायकों के फोन उठाए नहीं जाते, विधायकों के काम नहीं होते।
ये भी आपको न्यूज से पता लगा क्या?
हम ये बार बार बोलते आ रहे। अब वो बोलते हैं इतना सब सुनने के बाद पैंतालीस लोगों के फोटोज आ रहे हैं, उनका शूटिंग आ रहा है, उनके लेटर आ रहे हैं, उनके बाइट आ रहे हैं, इसके बावजूद भी वो बोलते कि कोई सामने आ जाए और मुझे बताए, मैं तो जेब में रेसिग्नेशन लेके घूम रहा हूँ, मैं तो आप बोलो तो मैं अभी दे देता हूँ। किसी भी राजनेता को इस तरह से बोलने की जरूरत है क्या? एक करारा तमाशा बैठा हुआ है, उनके नेतृत्व पर बड़ा प्रश्न चिन्ह मिला हुआ है।
अच्छा, मैं धनंजय परिहार जी के पास जाऊं उससे पहले शिवराय कुलकर्णी जी, आपसे एक सवाल करना चाहता हूं। क्या भविष्य देख रहे हैं आप Shiv Sena का और Uddhav Thackeray का? कुल मिला के बाकी मामलों में आपका कोई हस्तक्षेप तो है नहीं, आजकल आप कुछ कर नहीं रहे हैं, केवल देख रहे हैं, तो देखने के साथ थोड़ा विचार मंथन तो कर ही रहे होंगे ना, तो अपना विचार साझा कीजिए कि कुल मिलाकर Shiv Sena जो Uddhav Thackeray के नेतृत्व में है उसका क्या होने वाला है आपके अनुसार, और Uddhav Thackeray का भी क्या होने वाला है?
हिमांशु जी देखिए देखिए Shiv Sena के जो लोग गुवाहाटी में जाके बैठे हुए हैं उनमें के लोग कोई सामान्य लोग नहीं है।
जी, जी,
उसमें के चार उद्धव जी ने अच्छे शिवसैनिक करके मंत्री बनाए हुए हैं और Eknath Shinde जी कोई सामान्य आदमी नहीं है Shiv Sena का, जो Shiv Sena प्रमुख बाला साहेब ठाकरे और धर्मवीर आनंद दिघे के लिए खुद की जान दांव पर लगाने वाला है।
जी, जी, जी।
नारायण राणे जी नारायण राणे जी जब Shiv Sena में थे, किसके वजह से बाहर हुए मेरे से ज्यादा परिहार जी को मालूम होगा, वो बता सकते हैं आपको, मुझे वो बात छेड़नी नहीं है। लेकिन नारायण राणे जी जब बाला साहेब ठाकरे जी का काफिला चलता था वाहनों का, तो उनके कार के साथ रास्ते से दौड़ते थे कि मेरे नेता के ऊपर आंच नहीं आएगी। इस तरह के कर्मठ शिवसैनिक उसमें, ये कर्मठ पैंतालीस शिवसैनिक जो Shiv Sena के आधार है, जिन्होंने बाला साहेब ठाकरे के ऊपर अपना खून भी बहाने के लिए तैयार है, ऐसे पैंतालीस लोग जब Shiv Sena छोड़ के जा रहे हैं, उस समय इस तरह की बात जो उद्धव जी कर रहे हैं ये बिल्कुल गलत है।
जी
मुझे ऐसा लगता है मुझे ऐसा लगता है कि अगर घर का मामला है और पारिवारिक सदस्य है, ऐसे लोग हैं कि जिन्होंने सेना बड़ी की है, उन लोगों के साथ इस तरह की चर्चा नहीं हो सकती। आज सुबह आपने नेता के रूप में पहले Eknath Shinde जी की हकालपट्टी की, उनको पद से निकाला, और शाम में आप बोलते हैं कि आप मेरे परिवार के हो, मेरे सामने आके मुझे बोलो मैं एक मिनट में छोड़ दूंगा। क्यों सुबह कार्रवाई की? आपके मीटिंग में चौदह लोग थे, नहीं थे पच्चीस लोग, बीस लोग नहीं थे, चौदह लोग आपके मीटिंग में थे, तेरह लोग थे।
जी।
आपको पता है कि लोग जा रहे हैं, जिनको आप संदेशा देने के लिए भेज रहे हैं वो भी वही जाके जमा हो रहे हैं। ये सब बावजूद के बावजूद इस
यार शिवराज जी, आपकी बात मैं समझ नहीं पाता। अभी आप बता रहे थे हमें तो कुछ नहीं पता, टीवी से पता चलता है। टीवी बाईस बता रहा था, आपने टीवी को करेक्ट किया अभी खुद ही। अरे नहीं बाईस नहीं थे, चौदह थे, आप गलत जानकारी रख रहे हो। तो आपके पास तो इतनी अंदर तक की जानकारी है और फिर भी आप कह रहे हो हम कुछ नहीं कर रहे। थोड़ा बताओ ना सच्चाई क्या है।
अरे नहीं भाई साहब, आपने आपने दिखाई हुई जानकारी है, कोई मेरी जानकारी नहीं है। सभी मराठी वाहिनियां जितनी भी है यहाँ की, जितने भी मराठी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के चैनल्स है वो सब बता रहे हैं।
अभी तो आपने मेरी जानकारी को करेक्ट किया, मैंने तो बाईस बताई, आपको मानना चाहिए था कि हाँ बाईस थे, आपने करेक्ट किया।
नहीं नहीं मैं आपको बताता हूँ।
अरे नहीं नहीं गलत है, चौदह थे।
हाँ नहीं नहीं भाई, नहीं नहीं चौदह चौदह थे
और जितनी दमदारी से आपने बोला इसका मतलब यह है कि आपके आदमी थे या आपकी व्यवस्था में थे।
जो जो सही है।
बहरहाल महत्वपूर्ण बात जो शिवराय जी कह रहे हैं वो ये कह रहे हैं कि जिस Shiv Sena के लिए खून बहा देने तक के लिए जो लोग तैयार रहते थे, जो बाल ठाकरे की सुरक्षा के लिए अपनी जान की परवाह नहीं करते थे, आज वो उनके बेटे के कार्य पद्धति, फैसले, व्यवहार के चलते बगावती तेवर अपना रहे हैं।
देखिए देखिए देखिए
तो सवाल Shiv Sena प्रमुख के ऊपर है, भाजपा के ऊपर नहीं। धनंजय परिहार जी, Shiv Sena की कर्मठता सवालों के घेरे में है, Shiv Sena प्रमुख की काबिलियत सवालों के घेरे में है। अमूमन अतीत में देखने में तो यह आता है कि व्यक्ति के पास सत्ता होती है तो संगठन का विस्तार होता है, संगठन और मजबूत होता है। यहां तो दिख रहा है कि Uddhav Thackeray ने मुख्यमंत्री बनने के लिए न केवल परिवार की साख भी गंवा दी, बल्कि अपना संगठन भी गंवा दिया। क्या कहते हैं आप? वाकई Uddhav Thackeray के संदर्भ में शुरुआत से माना जाता था कि ये व्यक्ति राजनीति के लिए नहीं बना है, उन्होंने उस आकलन को सही साबित करने के लिए पूरा प्रयत्न किया और आज समय आ गया है कि वो लोग जो मानते थे कि Uddhav Thackeray के बस की सब कुछ हो सकता है, वो अच्छे इंसान हो सकते हैं, भद्र आदमी हो सकते हैं, पर अच्छे राजनीतिज्ञ नहीं हो सकते। लोग आज अपनी पीठ थपथपा रहे होंगे, हम कितने सही आकलन के साथ थे। क्या कहते हैं धनंजय जी?
आदरणीय, इसमें मेरा तो यही कहना है कि उनको जैसे बोला हमारे प्रवक्ता महोदय ने, कुलकर्णी साहब ने, कि उनको सुबह निकाल देते हैं पद से और शाम को उनको ऑफर देते हैं।
जी।
तो पद से निकालने के पीछे तो अनुशासनात्मक कार्रवाई करना पड़ेगा, क्योंकि बहुत ही वो सार्वजनिक हो रहा था और पार्टी भी है, जरूरी नहीं कि हर कोई विधायक हो, हर कोई सांसद हो, उसके अलावा भी पार्टी होती है।
जी,
और पार्टी बहुत सारे स्तंभों से मिलकर कोई पार्टी का निर्माण होता है। कोई विधायक बन के चला गया इसका मतलब वो सर्वव्यापी हो गया, ऐसा बिल्कुल भी नहीं। और सेकंड ये कि शाम को उनको ऑफर इसलिए दिया क्योंकि परिवार था, परिवार में तो हमको बोलना ही पड़ेगा, वो परिवार में हमारे सबसे बड़े हैं उद्धव जी, उन्होंने सबके लिए बोला कि भाई आ जाओ, अगर आपको मुझसे प्रॉब्लम है तो मैं क्विट करता हूँ, ये उनका स्टेटमेंट है। तो इसको आपको साधुवाद से लेना चाहिए हमारे भाजपा के प्रवक्ता महोदय को, कि इसको एंटी लेना चाहिए।
क्या बात कर रहे धनंजय जी?
ये एंटी इसलिए जी
पहले पहले आपने Eknath Shinde को यह बताने की कोशिश की कि तुम्हारी कोई हैसियत नहीं है, आपने संदेश देने की कोशिश की कि सब कुछ मेरे नियंत्रण में है। आपने Eknath Shinde को बाकायदा विधायक दल के नेता पद से कल ही हटा दिया, आज भी नहीं कल ही हटा दिया।
जी।
बाद में पता चला कि हटाने के लिए जितनी संख्या बल चाहिए वो आपके पास है ही नहीं, और शाम तक होते होते आपको Eknath Shinde की ताकत का, उनके रसूख का, उनके वजूद का एहसास हुआ, तो आप मिमियाते हुए कह रहे हैं अरे आप इतने नाराज हैं, अगर आपको लगता है मैं इस लायक नहीं हूं तो मैं ही छोड़ देता हूं।
जी
तो कुल मिलाकर क्या आप नहीं मानते हैं कि बाल ठाकरे की पहचान के विपरीत व्यवहार था जब एन सी पी और कांग्रेस की सरकार बनाई, और अब का जो व्यवहार है वो एक बेटे के तौर पर भी वो अपने आप को खारिज कर रहे हैं कि बाल ठाकरे का बेटा, और इस भाषा में क्या आपको स्वयं बड़ा अजीब सा नहीं लग रहा धनंजय? हम लोगों को तो छोड़िए, आप तो कर्मठ शिवसैनिक हैं, आपके अपने तेवर के हम लोग कायल रहे हैं, आपको नहीं लग रहा कि यार किसको मैं अपना नेता मानता हूं, ऐसे व्यक्ति को जिसने लड़ने का मादा ही नहीं, जिसमें जूझने का मादा नहीं।
नहीं सर, देखिए हम लोग तो हमेशा लड़ते रहेंगे, मरते दम तक लड़ते रहेंगे, और हम तो ना कभी हारे हैं ना कभी हारेंगे। हम लोग की कोशिश लगातार जारी रहेगी। अब जो कि अभी परिस्थितियां जो बनी, ये समय काल परिस्थिति के हिसाब से कम ज्यादा बदलती रहती है, तो उसको हम लोग हर विषय पर अगर उंगली उठाएंगे तो मेरा वही कहना था, मैंने शुरू में कहा कि भाजपा ने भी महबूबा मुफ्ती से जाके कॉम्प्रोमाइज किया था, वो जो एंटी इंडियन है, जो हमेशा उल्टा बोलती है, उससे जाके इन्होंने कॉम्प्रोमाइज किया।
अरे भाई धनंजय जी, तो आदमी अनुभव से सीखता है। देख तो लिया था भारतीय जनता पार्टी के हाथ कितनी बुरी तरीके से चले महबूबा मुफ्ती के चलते, तो कम से कम उसी से सीख लेते।
जी जले, बस वैसे ही वैसे ही अभी जले
क्यों आप चले गए एन सी पी और कांग्रेस के साथ समझौता करने के लिए, जब देख लिए कि भाजपा की हालत क्या हुई? इतनी भी समझ या सीखने की जरूरत नहीं है आपको।
जी सर, इतना लंबे साल का इससे लंबे साल का अलायंस चल रहा था भाजपा से, और भाजपा की मदद के लिए पूरे देश में कहीं पे भी Shiv Sena में पानी नहीं डाला गया कि अगर यहाँ पे Shiv Sena बढ़ेगी उसका वोट बढ़ेगा तो percentage of vote Hindu vote बंटवारा होगा, इसीलिए वहां पे पूरी जगह भाजपा को रेस्ट ऑफ इंडिया में सहयोग किया गया, कहीं पर उनको विरोध नहीं किया गया, कहीं पर उनको परेशान नहीं किया गया।
जी
अब इतने साल के इतिहास के बाद जब सत्ता में बैठने की बारी आई, इससे यही रिक्वेस्ट किया गया कि भाई आप लोग भी हमको बराबरी का दर्जा दो, हमेशा हम लोग को नीचा दिखा के आप नहीं चल सकते। तो बराबरी का दर्जा तो भाजपा ने दिया नहीं, अकाली दल को इन्होंने किनारे हटाया, नीतीश कुमार को किनारे हटाया, इन्होंने किस किस को किनारे नहीं हटाया। इनको सिर्फ उड़ीसा के जो हमारे नवीन बाबू है ना, वो ही इनको बराबरी से बात कर रहे हैं और उन्हीं के सामने दबते हैं। क्यों? क्योंकि उनकी वहां पे वोट परसेंटेज जो है वो बहुत ताकत में, और Shiv Sena ने भाजपा को गले लगाया तो इन्होंने अपना वहां पे वोट परसेंटेज बढ़ाया।
धनंजय जी, आप आप थोड़ा गफलत में हैं। भारतीय जनता पार्टी ने Shiv Sena को नहीं दबाया, जनता के स्तर पर भारतीय जनता पार्टी के मुकाबले समर्थन ही आपने नहीं पाया। इस सत्य को क्यों नहीं नकारते आप? भारतीय जनता पार्टी तो लगातार उन्नीस सौ छियानवे के बाद भी
सर
Shiv Sena के मुकाबले कम सीटों पर लड़ती थी, पर हर बार आंकड़ा ये आता था कि Shiv Sena के मुकाबले ज्यादा सीटें भाजपा की आती थी। इसके बावजूद भी आप अपने आप को बड़ा ही मानने के लिए तत्पर थे, तो उसमें शिवराय जी या शिवराय जी की पार्टी को कैसे कसूरवार ठहराएं? जनता के स्तर पर समर्थन लेने से आप चूके।
सर जब
आपने दो हज़ार चौदह के चुनाव में भी अलग अलग चुनाव लड़ा, भारतीय जनता पार्टी से अलग होकर चुनाव लड़ा, और आप कुल मिला के आधे वोट पाए।
सिक्सटी सिक्स सिक्सटी सिक्स पाए थे सर जी
आधे वोट पाने के बाद में आपको अपनी हैसियत का ज्ञान हुआ और लौटकर आप भाजपा के पास गए।
जी
इसके बावजूद भी आपको शिकायत है। थोड़ा अचंभा है आपकी समझ को लेकर, आपकी पार्टी की समझ को लेकर। लेकिन मैं वापस सलीम जी के पास जाना चाहता हूं और सलीम जी आपसे जानना चाहूंगा, अब कोशिश चल रही है Eknath Shinde को इस शर्त में मना लें कि भाई Uddhav Thackeray की जगह आप ही सरकार को संभाल लें। संभाल लेंगे? आपके डीन जो कल आपने बताया था कि चाणक्य जितने भी हों पर उस यूनिवर्सिटी के डीन हमारे पास हैं। डीन की कुशलता, डीन की क्षमता, मतलब शरद पवार का रणनीतिक कौशल कल आपने दांव पर लगा दिया सलीम जी अपने कथन के साथ में।
तो इसमें इस पे मैं एक चीज आपसे बोलना चाहूंगा, कुछ देर की खामोशी है फिर शोर आएगा।
जी जी।
इसको इसको आप इतने ही समझिए कि कुछ देर की खामोशी है फिर शोर आएगा।
जी।
पवार साहब ने तो अभी खुलकर बोल भी दिया है कि आइए आप इस चीफ मिनिस्टर की पोस्ट संभालिए।
जी।
ये हमने कभी भी हमारे लिए चीफ मिनिस्टर का पोस्ट नहीं मांगा।
जी।
हमने ये सौदा नहीं किया कि ढाई साल आपका सी एम रहेगा, ढाई साल हमारा रहेगा, ये हम पूरे रहेंगे। राष्ट्रवादी ने ये खुलकर Shiv Sena को पोस्ट दे दिया, चीफ मिनिस्टर का पोस्ट।
जी।
अभी इसमें मैं एक सवाल मेरे को बहुत चुभ रहा था जो मैं करना चाहूंगा बी जे पी से।
जी।
अब ये बोलते हैं कि हमने Shiv Sena से किए, Shiv Sena ने हिंदुत्व वोट पे जीती है, सेकुलरिज्म के पास क्यों गए? तो मुझे ये जानना है इनसे कि महबूबा मुफ्ती का हिंदुत्व वोट थी क्या? उन, उन से वो हिंदुत्ववादी बंदी थे, सी एम थे जो उनके साथ इन्होंने गठबंधन किया। नीतीश कुमार की जो है इनके साथ सत्ता में आते हैं, इनको छोड़ते हैं, फिर जाते फिर लेते, बार बार आते जाते वो उनके साथ भी गठबंधन करते हैं। अभी मैंडेट की बात कर रहे हैं ये लोग, किस मैंडेट की बात कर रहे हैं? आपने क्या किया मध्य प्रदेश में? मैंडेट किसको थी? कांग्रेस को मैंडेट थी। कहीं ना कहीं डरा कर, धमका कर, पैसे की पॉलिटिक्स कुछ ना कुछ करके लोगों को अपने पाले में अपने लिए। अब वही चीज हमारे पास की है, हमारे पास कहीं ना कहीं नवाब मलिक साहब पे प्रेशर डाला गया, अनिल देशमुख साहब पर प्रेशर डाला गया, लेकिन हमारे लीडर जो है वो बिकाऊ नहीं है। हम लड़ेंगे और जीतेंगे भी, हम झुकेंगे नहीं।
तो सलीम जी, मतलब आपका आशय है कि एन सी पी के नेता ना तो दबेंगे, ना तो झुकेंगे, ना ही बिकेंगे।
हमारी जो लीडरशिप थी
और Shiv Sena के नेता झुक जाएं, बिक जाएं, डर जाएं, तो अब इसमें बेचारी एन सी पी क्या कर सकती है?
ना ही झुकेंगे।
इसी रूप में लें आपकी बात को, क्योंकि Shiv Sena के तो तमाम विधायक निकल लिए हैं, भाई बचाओ, और कौन बचाएगा तो उसी के साथ जाओ। तो इसीलिए आप देखो शिवराय जी के चेहरे पे क्या चमक है, क्या मुस्कान है, क्या उल्लास है, भविष्य की आहट शिवराय जी के चेहरे से छलकती हुई आपको दिखाई नहीं दे रही।
जी सलीम जी।
अभी देखो, शिवराज जी ने तो माना है कि ये बीजेपी कर नहीं रही है, इसके पीछे बीजेपी नहीं है, क्योंकि कहीं ना कहीं शिवराज जी को इसके लिए एक खौफ और डर है कि वापस से हमारा वो नहीं हो जाए जो आज से कुछ साल पहले हो गया था कि हम सवेरे जाके शपथ ले लिए, हमने क्लेम कर दिया और बाद में हमारे हाथ से सत्ता चले गए।
जी।
इस बार तो इस, इसी वजह से शिवराज जी खुलकर नहीं आना चाह रहे कि उनको डर है कि वापस से कहीं हमारे साथ।
इसलिए शिवराज जी खुलकर आना नहीं चाह रहे हैं, लेकिन कुल मिलाकर सरकार रहेगी या नहीं रहेगी इसका फैसला कहां से होगा, इसके लिए मैं देवेंद्र वर्मा जी आपके पास आना चाहता हूं। ऐसी कष्टपूर्ण परिस्थितियों में सलीम जी का बार बार आग्रह इस संदर्भ में, एक बार महाराष्ट्र तो आइए, आपसे जानना ये चाहते हैं कि क्या वैधायिका के अंतर्गत ऐसा कोई प्रावधान है कि राज्य में आए नहीं और उससे पहले ही सरकार निपट जाए? क्या इस तरीके के कोई फार्मूले होते हैं? क्योंकि सलीम जी का सारा जोर आप देखिए देवेंद्र जी पूरी चर्चा के अंतर्गत इसी बात पर है। धनंजय जी भी लगातार संकेतों में कह रहे हैं आए तो सही। Uddhav Thackeray जी भी आज भले ही बड़ा ही निरीह भाव से कह रहे थे, पर बात एक ही थी, एक बार मुंबई आओ तो सही। ये जितने भी लोग हैं मुंबई बुलाने के लिए बहुत व्याकुल है और भारतीय जनता पार्टी की तथाकथित मदद यह है कि पहले सूरत थे, अब गुवाहाटी में बिल्कुल दूसरे छोर में पहुंचा दिए गए। थोड़ा तकनीकी पहलू पर रोशनी डालिए ना सर।
देखिए, बहुमत है कि या नहीं है इसका फैसला तो सभा में ही होता है, सदन में ही होता है।
जी, जी।
बाहर सब लोग कुछ क्लेम करते रहे कि मेरे पास में चौंतीस है, मेरे पास में बाईस है, ये बाहर इसका फैसला नहीं हो सकता कि कि बहुमत किसके साथ में है। और बहुमत का फैसला तो विधानसभा में ही होगा।
जी।
यदि गवर्नर को ऐसा महसूस होता है कि वर्तमान सरकार के पास में अभी बहुमत नहीं, ऐसा उनको यदि लगता है जो, जो चिट्ठियों के हिसाब से, तो निश्चित तौर पर गवर्नर ये कह सकते हैं कि आप अपना बहुमत सभा में सिद्ध करिए और उसके लिए सभी विधायकों को आना ही होगा।
जी।
मेरे ख्याल से बिना आए बहुमत किसके साथ में ये निर्णय ऐसे नहीं लिया जा सकता बाहर।
लेकिन बहुमत के संदर्भ में शक्ति परीक्षण कराया जाए, इसका लिए तो कम से कम आने की जरूरत नहीं है। ये खबर आई है कि Eknath Shinde के साथ जितने विधायक हैं उन सब लोगों ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से राज्यपाल से संवाद किया है। क्या वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से राज्यपाल के द्वारा से किया गया संवाद राज्यपाल को आश्वस्त कर सकता है कि ये सरकार बहुमत खो चुकी है और इसको विश्वास मत के लिए कहा जाए, या आना पड़ेगा राजभवन, सामने चिट्ठी देनी पड़ेगी, सामने अनुरोध करना पड़ेगा?
ये
इस संदर्भ में कोई रोशनी?
ये तो राज्यपाल के विवेक के ऊपर निर्भर करता है कि वो कैसे। निश्चित तौर पर यदि उनको ऐसा भरोसा हो जाए ये सारी घटनाक्रम में, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में और इस सब से कि नहीं अभी Uddhav Thackeray के पास में बहुमत नहीं है, या वो ये समझे कि बहुमत का निर्णय होना जरूरी है, एक बार सभा में इसका फैसला हो जाए, तो निश्चित तौर पर वो कह सकते हैं कि सभा में बहुमत सिद्ध करें।
वो निश्चित तौर पर कह सकते हैं। एक रोचक बात है इस पूरे मसले पर, इतना बड़ा घटनाक्रम चल रहा है, दिख रहा है कि संख्या बल Shiv Sena के नेतृत्व वाली सरकार के पास में रहा नहीं है, पर फिर भी भारतीय जनता पार्टी ने अभी तक आवाज निकाली नहीं मुझे कि विधानसभा में बहुमत साबित किया जाए। शिवराज जी, क्या बात है? क्या ऐसी आशंका है, क्या ऐसा डर है, या क्या ऐसी झिझक है कि अभी तक आप लोगों ने बोला नहीं सत्र बुलाया जाए?
मासूम है ये लोग।
नहीं नहीं, ऐसा है कि जब समय आएगा भारतीय जनता पार्टी जरूर बोलेगी। अभी तो कल परसों से ये मामला शुरू हो गया। इसमें अभी आ, हमारे महाराष्ट्र के जो गवर्नर राज्यपाल जी है माननीय, उनको को, कोरोना पॉजिटिव हुए हैं और उनको अस्पताल में दाखिल किया गया है।
जी
ये जो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की बात आई वो कोरोना से क्वारंटाइन हुए हैं हॉस्पिटल में, इसलिए मेरे मुझे लगता है कि वीडियो की बात आई होगी। बात ऐसी है भाई साहब कि जब ये सरकार अल्पमत में है, ऐसे सभी तरफ से दावे राज्यपाल जी के पास किए जाएंगे और उचित समय होगा तो भारतीय जनता पार्टी को राज्यपाल खुद ही बुलाएंगे, खुद ही बुलाएंगे, उनको बुलाना ही पड़ेगा।
जी,
आज अगर आज आज अगर Eknath Shinde जी ने चौंतीस विधायकों का, चौंतीस विधायकों का स्वाक्षरी के साथ एक पत्र दिया गया है राज्यपाल को कि हम चौंतीस लोगों का गठनेता ये है, प्रतोद ये है और हमारा कहना ऐसा ऐसा है, हम इस सरकार के साथ नहीं है, तो ये तो राज्यपाल खुद ही बुलाएंगे। इसमें कोई इन्होंने बोल दिया और राष्ट्रपति राजभवन लगे, ऐसा तो होने वाला नहीं है।
शिवराय जी, आप क्या हो गए आप लोग?
अभी
मतलब क्या भाजपा थी, क्या भाजपा देश में करती है?
नहीं नहीं ऐसा है,
ये पवार की पावर से इतना डर क्यों गए? ढाई साल पहले जो कुछ हुआ, क्या उसकी दहशत है जिसके चलते आप इतना डर डर के कदम रख रहे हैं?
मैंने मेरे भाई साहब
एक ये तक मांग नहीं कर पा रहे कि विधानसभा का सत्र बुलाया जाए और बहुमत साबित करने के लिए कहा जाए।
बिल्कुल बिल्कुल हम ये मांग जरूर करेंगे, उचित समय पर करेंगे देवेंद्र जी। और अभी हमको कोई पवार ववार की दहशत दहशत नहीं है भाई साहब, ये बात ख्याल में रखिए। महाराष्ट्र में देवेंद्र जी नेता है, लोक नेता है।
जी,
महाराष्ट्र में लोक नेता देवेंद्र जी फडणवीस है।
जी,
ये पूरे महाआघाड़ी जो तीनों भी पार्टियां, इन तीनों के सब चाणक्य, जाणता राजा, जिनको जो जो कुछ भी बोला जाता है वो सब देखे गए हैं। महाराष्ट्र का लोकनेता देवेंद्र जी फडणवीस है, महाराष्ट्र की जनता के मन में का मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस है। केवल बेईमानी हुई इसलिए देवेंद्र जी बाहर है, इसलिए किसी के डर वर का विषय नहीं। हमारे पास संख्या बल है, सबसे बड़ा बड़ा प्रमुख पक्ष हम है।
सदन में विश्वास मत की मांग तक नहीं कर पा रही भारतीय जनता पार्टी। और शिवराय जी बता रहे हैं कि देश प्रदेश के सबसे लोकप्रिय नेता देवेंद्र फडणवीस है।
नहीं नहीं हम करेंगे, नहीं नहीं जो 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 अंतर्विरोध से गिरने वाले हैं, जो अंतर्विरोध से गिरने वाले हैं, जिनको अपने ही अंतर्विरोध से जिनकी नामुश्की हुई है, जिनको जिनका आज का आपने चेहरा देखने चाहिए था फेसबुक लाइव में, उनको सुनना चाहिए था।
जी, जी जी,
फेसबुक लाइव में आते हैं और वहां पर छोटे बच्चों को जिस तरह से बातें बताई जाती है उस तरह की बातें उन्होंने बताई, और इतना बताते हुए जिनके ऊपर इतना बड़ा संकट आया है उस समय भी उन्होंने खुद को बेस्ट सी एम साबित कर दिया कि राज्य के बाहर प्रदेश के पांच राज्यों में सबसे अच्छा सी एम करके किस सर्वे ने दिया उनको ही मालूम कौन सा सर्वे हुआ था।
जी
तो तो क्या है, ये जो सब बातें चल रही है ना, इन बातों को हमने आक्षेप लेने के बजाय शिवसेना के पचपन में से पैंतालीस आंदोलन ने आक्षेप लिया है। पहले तो यही लड़ाई है सबसे बड़ी उनके लिए। पहले आज ऐसा है कि जो लोग उनके चरणों को छूते थे वो लोग उनके नेतृत्व में काम करने को तैयार नहीं, उनके ध्येय धोरणों पर काम करने के लिए तैयार नहीं। तो ये तो फैसला उनको करना है पहले। उनका फैसला होने के बाद भारतीय जनता पार्टी अपना स्टैंड लेगी ना, जो भी लेना है हम जरूर लेंगे।
जो भी लेना है वो भारतीय जनता पार्टी लेगी। सलीम जी कोई हस्तक्षेप करने जा रहे हैं शिवराय जी की टिप्पणी पर, पहले उनकी टिप्पणी सुनते हैं। जी सलीम जी।
देखिए, अभी ये इसके ऊपर बीजेपी का एक दूसरा भी चीजें सामने आ रही है कि हम सारे लोग अभी महाराष्ट्र को लेकर काफी बिजी है।
जी।
अभी दो दो दिन से अग्निवीर का क्या हुआ, वो आंदोलन कहीं खामोश हो गया क्या?
जी
कहीं वो आंदोलन को दबाने के लिए तो ये एपिसोड नहीं रचा जा रहा है?
जी जी।
ऐसी मन में मेरी शंका आ रही थी, मैं बीजेपी से जानना चाह रहा हूँ, अग्निवीर अग्निवीर का सब कुछ शांत मामला हो गया कि सोल्यूशन मिल गया हमारे पास?
नहीं तो अग्निवीर का आंदोलन शांत करने के लिए शिवसेना के तमाम विधायक सहयोगी हो गए क्या भाजपा के?
अरे भाई साहब, अग्निवीर लग गया।
ये आपका सवाल है। ये सवाल आपने क्या Uddhav Thackeray जी से किया? क्या आपने Uddhav Thackeray से पूछा है कि ये अग्निपथ को लेकर जो आग भड़क रही थी उस पर पानी डालने के लिए शिवसेना के तमाम विधायक भाजपा के सहयोगी क्यों हो गए? सलीम जी, ये सवाल आपका उनसे?
नहीं, मेरा सवाल बीजेपी से ये, क्यों इसके बीजेपी से कहीं हर किसी को कहीं ना कहीं ई डी की फाइल तो नहीं दिखाई गई कि आपकी इतने सारे फाइल जमा हो गई है, पंद्रह फाइल है, पचास फाइल है, पैंतालीस फाइल है, आप आइए हमारे दफ्तर में फाइल देखिए।
जी
क्योंकि जो फाइल देखते नहीं है वो उनको सीधा जेल भेज देते हैं, जो देख लेते हैं वो सत्ता बदल देते हैं।
जी।
तो कहीं ना कहीं इस चीज का एक मुझे खौफ है कि ये अग्निवीर को दबाने के लिए फाइल का इस्तेमाल तो नहीं किया जा रहा।
बड़ा आशंकाओं के साथ चल रहे हैं सलीम जी, क्या करें, परेशानी ऐसी है, तो हर तरफ से देखने की कोशिश कर रहे हैं, है क्या इसके पीछे?
मैं आशंका देखिए, अगर मेरी मेरी आशंका मेरी आशंका कल सच्चाई हो गई।
हाँ हाँ, मैं शिवराय जी से आपकी आशंका का निदान पूछता हूं। जी शिवराय जी।
सलीम जी सलीम जी सलीम जी सलीम जी देखिए, सचिन वाजे को पुलिस दल में किसने नियुक्त किया था? एंटेलिया पे वो बम रखना है, ये भाजपा ने बोला था सचिन वाजे को। कौन था सचिन वाजे? अनिल देशमुख जी का क्या संबंध था सौ कोटी वसूली के साथ? क्या ई डी की बात करते हो आप? दो साधु मर गए पालघर में, क्या किया आपकी सरकार ने? लोगों के घर तुड़वाए, नेवी ऑफिसर ने पोस्ट डाल दी, उसकी आग फोड़ दी गई। आप सरकार चला रहे हो, लोकशाही की बात करते हो आप, क्या चल रहा है?
अरे शिवराय जी, मैं थोड़ा एक बिल्कुल अलग सवाल आपसे करना चाहता हूं।
सचिन वाजे किसका आदमी था?
सर सर आप आप अगर ये सवाल मुझसे करना चाह रहे हो तो आप मुझे ये बताइए।
शिवराय जी, शिवराय जी, मैं आपसे एक अलग सवाल करना चाहता हूं। बाल ठाकरे राजनीति में रहते हुए भी पद से विहीन राजनीति की है। उन्होंने ना कोई चुनाव लड़ा, ना ही कभी मुख्यमंत्री बनने की कोशिश की, ना ही किसी अन्य पद के संदर्भ में सरकार का हिस्सा बनने की कोशिश की। इसके बावजूद भी शिवसेना के संदर्भ में उनकी सर्वोच्चता को कभी चुनौती नहीं दी जा सकी। किसी नेता ने छोड़ते हुए भी ये नहीं कहा कि मुझे बाल ठाकरे की जगह लेनी है। बाल ठाकरे के प्रति उन्होंने कभी असम्मान भी व्यक्त नहीं किया।
क्या आप नहीं मानते हैं कि Uddhav Thackeray के जीवन की बड़ी गलती है कि वो बाल ठाकरे जैसा बनना तो चाहते हैं, दिखना भी चाहते हैं, पर सत्ता के संदर्भ में वैसा संयम नहीं रख पाए जैसा संयम उनके पिता ने रखा था? क्या आपको नहीं लगता है कि इसलिए वो आज इस प्रकार की हास्यास्पद स्थिति का शिकार है? इस पर आपकी टिप्पणी शिवराय जी।
नहीं नहीं, इसके ऊपर टिप्पणी करने का मुझे अधिकार नहीं है। मुझे इतना मालूम है कि शिवसेना प्रमुख बाला साहेब ठाकरे ये अभी हम शिवसेना के साथ नहीं रहते हुए भी हमारे लिए भी परम वंदनीय है। हम हमको नहीं लगता कि शिवसेना प्रमुख बाला साहेब ठाकरे जी की किसी के साथ तुलना होती है। हम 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 वो तुलना करने के लिए तैयार नहीं है। एक जैसे कोई विभूतियां रहती है कुछ, वैसे बाला साहेब ठाकरे जी जो है वो एक महाराष्ट्र की एक बहुत बड़ी आशा भी है। ऐसे नेता दुर्मिल होते हैं, बहुत सालों में कई बार ऐसे नेता जन्म लेते हैं।
तो शिवराय जी बाल ठाकरे के प्रति सम्मान व्यक्त करते हुए इस तुलना से अपने आप को परे रखना चाहते हैं, पर धनंजय परिहार जी के पास तो
तो मुझे नहीं लगता कि उनके साथ किसी की किसी की तुलना करनी चाहिए।
एक ही बात पे सहमत हूँ मैं इनके साथ।
जिम्मेदारी है कि वो ये तुलना करें। धनंजय जी, आप कुछ कहना चाहेंगे इस पर?
देखिए, हम लोग तो स्वर्गीय बाला साहब ठाकरे जी को देख के और जितनी उन्होंने, चाहे वो पाकिस्तानी टीम का मामला हो कि वानखेड़े स्टेडियम को पिच खोदने का मामला हो, कि जो हज यात्री जा रहे थे उनको रोकने का मामला हो, जो उन्होंने जो किया था उसकी वजह से ही आज पूरे देश के अंदर उनका मान सम्मान है। ये भाजपा या कोई भी पार्टी जो जो अपने देश का रहवासी है, जो देशभक्त है, वो उनका सम्मान करता है।
पर, परिहार जी, आप विषय से भ्रमित हो रहे हैं। उद्धव ठाकरे का मुख्यमंत्री बनने का फैसला एक भूल थी जिसकी कीमत आज उन्हें पड़ रही है।
जी जी
वो सार्वजनिक रूप से पेशकश कर रहे हैं कि मैं शिवसेना प्रमुख का पद छोड़ने के लिए तैयार हूं। सरकार तो नहीं रहेगी, ऐसे हालात बन रहे हैं, पर वह शिवसेना के प्रमुख भी रह पाएंगे, इसके लिए भी खतरा पैदा हो गया। इस पर आपकी टिप्पणी।
आदरणीय, जब वो जब सम्मान की बात आई तभी वो मुख्यमंत्री बने और ये अलायंस हुआ। और वो जिन्होंने अभी पद छोड़ने की जो बात करी है, ये हमारे कार्यकर्ताओं को या पूरे देश में हमारे जो कार्यकर्ता उन लोग को स्वीकार्य नहीं है।
कुल मिला के ये स्वीकार नहीं है। उन्होंने सम्मान के लिए ये समझौता किया था, ऐसा धनंजय परिहार बता रहे हैं।
जी जी जी।
लेकिन हालात बता रहे हैं कि संख्या बल न होते हुए भी शिवसेना प्रमुख Uddhav Thackeray ने मुख्यमंत्री बनने के चक्कर में जो गठबंधन किया, वो गठबंधन अब उनकी ही पार्टी के सदस्यों को अकर रहा है और इस मुसीबत के तौर पर उनके सामने आ रहा है। क्या शिवसेना प्रमुख सरकार बचा पाएंगे, ये तो सवाल है ही, पर इससे भी ज्यादा महत्वपूर्ण यह है कि वह उनके पिता बाल ठाकरे द्वारा बनाई गई शिवसेना को संभाल पाएंगे, ये उससे भी ज्यादा बड़ा सवाल बन गया है। देखें इसका उत्तर किस रूप में हमें देखने को मिलता है। इतना तय है कि ये खेल एक दो दिन में खत्म होने वाला नहीं है, इसलिए इस विषय पर हम आगे भी जुड़ते रहेंगे, अपने इन मेहमानों को आगे भी याद करते रहेंगे। आज की इस चर्चा का हिस्सा बनने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। समय है अब आज के शेर का। हमारा आज का शेर Uddhav Thackeray और Eknath Shinde को समर्पित है। दुष्यंत कुमार कमाल के शायर हुए इस देश के, जो लिखा कमाल का लिखा। उन्हीं की द्वारा लिखी गई एक गजल के दो शेर हम लेकर आए हैं। पहला शेर कहता है कि होने लगी है जिसमें जुम्बिश तो देखिए, इस पर कटे परिंदे की कोशिश तो देखिए। ये Uddhav Thackeray कह रहे हैं, Uddhav Thackeray के लिए समर्पित है ये कि होने लगी है जिसमें जुम्बिश तो देखिए, इस पर कटे परिंदे की कोशिश तो देखिए। और Eknath Shinde पर जो मुफीद है वो ये है कि उनकी अपील है कि उन्हें हम मदद करें, उनकी अपील है कि उन्हें हम मदद करें, चाकू की पसलियों से गुजारिश तो देखिए। तो कुल मिला के महाराष्ट्र की सियासत का ये दृश्य दुष्यंत कुमार के शब्दों में। और अब मुझे दीजिए इजाजत, कल फिर मिलेंगे नए विषय के साथ, तब तक के लिए प्रणाम।